हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी Hostel Accounting को सीखना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Hostel Accounting कर सकते हो। अगर आपका भी कोई खुद का हॉस्टल है और आप बच्चों को पीजी रूम सर्विस प्रोवाइड कराते हो तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप उसकी अकाउंटिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक कंपनी ओपन करके आपको दिखा दी है द गुरुकुल हॉस्टल के नाम से, और इसकी हम आगे चल के अकाउंटिंग करने वाले हैं, जिसके अंदर जो है सिक्योरिटी जो बच्चे डिपॉजिट कराते हैं वो आ जाएगा। उसके बाद अगर वो फूड का एक्सपेंस कोई होता है उनका वो आ जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी बिल आ जाएगा, मेंटेनेंस आ जाएगा। तो ओवरऑल जितने भी हम सर्विस प्रोवाइड कराते हैं उनकी हम अकाउंटिंग कैसे करेंगे वो सब हम आगे इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इसके लिए हमें जो है कुछ लेज़र की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले गेटवे ऑफ tally पे आ जाना है। उसके बाद आपके सामने क्रिएट का ऑप्शन देखने को आपको मिल जाएगा, इस पे आके एंटर प्रेस करना है। उसके बाद लेज़र पे आके एंटर प्रेस करना है और यहाँ पे जो जो आप सर्विस प्रोवाइड कराते हो वो वो सर्विस के आपने लेज़र क्रिएट कर लेने हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैं रूम सर्विस यहाँ पे देता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ रूम रेंट। सर्विस आप लिखना चाहो उसके आगे लिख सकते हो, नहीं तो आप इसको रूम रेंट भी रहने दे सकते हो। उसके बाद इसको अंडर आपने किसके रखना है, डायरेक्ट इनकम के रखना है, क्योंकि ये हमारी बिजनेस की डायरेक्ट इनकम है। रूम के ऊपर ही हम जो है और सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो इसको हम जो है डायरेक्ट इनकम के अंदर रखेंगे। उसके बाद टाइप ऑफ लेज़र को नोट एप्लीकेबल करेंगे और जीएसटी एप्लीकेबल को यहाँ पे आपने येस तभी करना है अगर आपका जीएसटी अप्लाई होता है, उस पर आपके पास जीएसटी नंबर है। तो यहाँ पे मेरे पास जीएसटी नंबर नहीं है तो इसको मैं नोट एप्लीकेबल करता हूँ और एंटर प्रेस करके इसको यहाँ से सेव कर देता हूँ। अब बात कर लेते हैं दूसरे लेज़र की। तो दूसरा लेज़र हमारा जो बनने वाला है वो होने वाला है सिक्योरिटी का। जब भी कोई भी बच्चा मान लीजिए हमारे पास आता है तो हम उससे कुछ सिक्योरिटी लेते हैं। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, सिक्योरिटी का लेज़र बना लेना है अगर आप भी सिक्योरिटी लेते हो। और अंडर आपने इसको किसके रखना है, अंडर आपने इसको जो है लोन लाइबिलिटी के रखना है, क्योंकि ये हमारी लाइबिलिटी होती है। जब भी बच्चा जो है हॉस्टल छोड़ के जाता है तो ये सिक्योरिटी हमें जो है वापस करनी उसको पड़ती है, तो इसलिए हम इसको जो है लोन एंड लाइबिलिटी के अंदर रखेंगे। और यहाँ वाले ऑप्शन को आपने जो है नोट एप्लीकेबल कर देना है। उसके बाद एंटर एंटर प्रेस करके यहाँ से इसको आपने सेव कर देना है। इसी तरह से आपने जो है और भी अपने लेज़र तैयार कर लेने हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ मेंटेनेंस का। तो मेंटेनेंस चार्जेस के नाम से मैं एक लेज़र क्रिएट करता हूँ। ये बेसिकली जो चार्जेस हैं वो हम बच्चे से, जो भी हमारा स्टूडेंट है जो हॉस्टल सर्विस ले रहा है, उससे साल में एक बार लेते हैं। तो यहाँ पे आपने उसका भी लेज़र बना लेना है। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ मेंटेनेंस चार्जेस, उसके बाद अंडर इसको लिखते हैं हम इनडायरेक्ट एक्सपेंस के। उसके बाद आपने एंटर प्रेस करना है और जीएसटी एप्लीकेबल को फिर से यहाँ पे हम नो कर देंगे, क्योंकि हम जीएसटी का काम यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। उसके बाद एंटर प्रेस करके यहाँ से इसको हमने सेव कर देना है। अब बात कर लेते हैं तीसरे लेज़र की। तो तीसरा लेज़र हमारा होने वाला है वो है हमारा इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस का। मान के चलते हैं कि जो भी हमारे स्टूडेंट है जो रूम सर्विस ले रहे हैं उन पे हम जो है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस का भी उनसे खर्चा लेते हैं। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, उसका लेज़र बना लेना है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस। उसके बाद डायरेक्ट एक्सपेंस के इसको अंडर रखना है, एंटर एंटर प्रेस करना है और सेव कर देना है। अगले लेज़र की हम अगर बात करें तो वो हमारा होने वाला है यहाँ पे फूड एक्सपेंस का। मान के चलते हैं कि हम जो स्टूडेंट हैं हमारे, उनको खाना प्रोवाइड कराते हैं, तो आपने उसका लेज़र फूड एक्सपेंस के अंदर बना लेना है। उसके बाद इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर इसको रखना है आपने और एंटर एंटर प्रेस करके इसको भी यहाँ से आपने सेव कर देना है। लेज़र बनाने के बाद आपने क्या करना है, बैक आ जाना है एस्केप प्रेस करके गेटवे ऑफ टैली पे। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे वाउचर एंट्री के अंदर आना है, वाउचर पे आना है आपने और एंटर प्रेस करना है। यहाँ से आपने जो है जर्नल लेज़र सेलेक्ट कर लेना है। मेरे पास यहाँ पे पहले से ही जर्नल लेज़र सेलेक्ट है, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे F7 से जर्नल लेज़र सेलेक्ट कर लेना है। लेज़र सेलेक्ट करने के बाद आपने F2 से डेट सेलेक्ट कर लेनी है, जिस भी डेट में बच्चे की ज्वाइनिंग हुई है, जो भी आपका स्टूडेंट है, तो यहाँ पे आपने डेट सेलेक्ट कर लेनी है। फॉर एग्जांपल मैंने एक चार दो हज़ार चौबीस से वो बच्चा मेरे पास आया था, उसने सिक्योरिटी डिपॉजिट कराई थी। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले उसकी सिक्योरिटी की एंट्री कर लेनी है। तो अगर कैश में उसने दिए हैं पैसे तो आपने यहाँ पे कैश सेलेक्ट कर लेना है। अगर उसने आपके बैंक में सिक्योरिटी के पैसे डिपॉजिट किए हैं तो आपने यहाँ पे जो है बैंक सेलेक्ट कर लेना है। फिलहाल मेरे पास बैंक नहीं है तो मैं यहाँ पे क्रिएट पे आता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ और यहाँ पे फटाफट से अपना एक बैंक क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपने बैंक का नाम लिख देना है। उसके बाद अंडर में आपने इसको किसके रखना है, बैंक अकाउंट्स के। और यहाँ पे आपके सामने जैसे ही आप बैंक अकाउंट्स के अंदर इसको रखोगे, बैंक की पूरी की पूरी डिटेल आपके पास आ जाएगी, जैसे account number, IFSC code। तो ये आपने जो है प्रॉपर फिल कर देना है। मैं यहाँ पे इसको स्किप कर देता हूँ, एंटर एंटर प्रेस करके इसको मैं यहाँ से सेव कर देता हूँ। उसके बाद सिक्योरिटी अमाउंट कितनी है उसने दी है वो यहाँ पे आपने लिख देनी है। फॉर एग्जांपल टेन थाउजेंड उसने सिक्योरिटी अमाउंट दी है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेन थाउजेंड। उसके बाद एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे टू आपने सेलेक्ट करना है और टू के अंदर जो है अल्ट सी प्रेस करना है और उस पर्सन का नाम क्रिएट कर लेना है जिसने भी ज्वाइन किया है, जो भी आपको सिक्योरिटी दे रहा है स्टूडेंट। तो यहाँ पे मैं विजय लिखता हूँ और इसको जो है आपने रखना है संडे डेटर के, क्योंकि इनसे आपने जो है पैसा लेना है, तो इसलिए ये आपके डेटर हैं। तो उसके बाद मेंटेन बिल बाय बिल में आपने यस करना है। क्रेडिट पीरियड में आपने डाल देना है कितने डे का आपका क्रेडिट पीरियड है, जैसे महीने का होता है। उसके बाद आपने क्या करना है, उस पर्सन का प्रॉपर एड्रेस डाल देना है। आपने क्या करना है, उसकी आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ले लेनी है। उसके बाद उस पर जो भी एड्रेस है उसका प्रॉपर एड्रेस यहाँ पे आपने फिल कर देना है, क्या उसकी स्टेट है, क्या उसका पिन कोड है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फटाफट से उसका एड्रेस जो है प्रॉपर यहाँ पे डाल देता हूँ। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पे इसको आपने जो है अनरजिस्टर्ड में सेलेक्ट करना है और एंटर एंटर प्रेस करके इसको यहाँ से सेव कर देना है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा बैंक में आपके जो है दस हज़ार रुपये डेबिट दिखा रहा है और इस पर्सन के जो है दस हज़ार रुपये क्रेडिट दिखा रहा है। क्रेडिट इसलिए दिखा रहा है क्योंकि ये दस हज़ार रुपये हमें जो है रिफंड करने हैं इसके। उसके बाद जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे तो आप नरेशन पे आ जाओगे। नरेशन में आपने जो है नरेशन अगर आप डालना चाहो तो आप डाल सकते हो। नरेशन के अंदर आप जो है ज्वाइनिंग डेट डाल सकते हो और कितनी सिक्योरिटी उसने डिपॉजिट कराई है वो डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक नरेशन लिख दिया है जिसके अंदर मैंने लिखा है security deposit ten thousand rupees advance and joining date एक चार दो हज़ार चौबीस। तो इस तरह से अगर आप लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो उसके नरेशन के अंदर उसकी पूरी की पूरी डिटेल। नरेशन लिखने के बाद आपने क्या करना है, सिंपली एंटर प्रेस करना है और इस एंट्री को यहाँ से सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपने बैक आ जाना है गेटवे ऑफ टैली पे। उसके बाद डी ए एल प्रेस करना है आपने। उसके बाद यहाँ पे उस पर्सन का जैसे ही आप नाम लिख के एंटर प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको दिखा देगी टैली। क्लोजिंग बैलेंस के अंदर आपको दस हज़ार रुपये देखने को मिल रहे हैं नीचे की साइड, तो इसका मतलब ये है कि ये हमारी देनदारी है। उसके बाद आपने यहाँ पे अल्ट ए प्रेस करना है। अल्ट ए प्रेस करने के बाद आप जो है वाउचर एंट्री के अंदर आ जाओगे। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, डेट सेलेक्ट करनी है। डेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपने पर्सन का नाम सेलेक्ट करना है जिसने सिक्योरिटी डिपॉजिट की है। उसके बाद यहाँ पे अमाउंट डाल देनी है जितनी भी उसने सिक्योरिटी दी थी, और यहाँ पे आपने जो है टू के अंदर सिक्योरिटी के अंदर इसको जो है ले लेना है। सिक्योरिटी के अंदर लेने के बाद इस पे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा विजय के जो खाता है वो नील हो चुका है और नीचे सिक्योरिटी में जो है हमारे दस हज़ार रुपये जमा हो चुके हैं। नीचे नरेशन अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, जो भी आप लिखना चाहो, जैसे किस बंदे ने सिक्योरिटी दी है और उसकी अमाउंट कितनी है, ज्वाइनिंग डेट क्या है, तो इस तरह से आप लिख सकते हो। इसका बेनिफिट ये होगा कि विजय के खाते में आपको जो है प्रॉपर हिसाब मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे इसका हिसाब नील दिखा रहा है, बट अगर हम सिक्योरिटी का लेज़र अपना ओपन करके देखेंगे तो वहाँ पे हमें दिखाएगा कि दस हज़ार रुपये सिक्योरिटी है। अगर हम उसमें एंटर प्रेस करके देखेंगे तो नरेशन के अंदर हमें पता चल जाएगा कि ये इस पर्सन की सिक्योरिटी है। अब हम एंट्री पास करने वाले हैं, वो है हमारी रूम रेंट की। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, गेटवे ऑफ टैली पे आके डी ए एल प्रेस करता हूँ। उसके बाद नाम सेलेक्ट करता हूँ उस पर्सन का और यहाँ पे आके मैं अल्ट ए प्रेस करता हूँ। अल्ट ए प्रेस करने के बाद यहाँ से मैं डेट सेलेक्ट करता हूँ, जैसे तीस चार को महीना ख़त्म होता है तो तीस चार मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद पर्सन का नाम आपने सेलेक्ट कर लेना है, जैसे विजय से जो है हमने पैसे लेने हैं सर्विस के। उसके बाद अमाउंट के अंदर जो है आपने क्या डालना है, मान के चलता हूँ दस हज़ार रुपये मेरे रूम सर्विस के हैं जो मैंने उससे लेने हैं, पैंतीस सौ रुपये का फूड एक्सपेंस है जो उससे मैंने लेना है। उसके बाद तीन सौ रुपये जो है इलेक्ट्रिसिटी के हैं, बिजली के हैं जो मैंने उससे लेने हैं। तो टोटल हमारे जो है तेरह हज़ार आठ सौ रुपये हो चुके हैं। तो आपने क्या करना है, टोटल सबसे पहले निकाल लेना है कि कितने पैसे आपने उससे लेने हैं और यहाँ पे आपने जो है डेबिट साइड के अंदर उसकी अमाउंट डाल देनी है।
जो भी आपकी अमाउंट बनती है। फॉर एग्जांपल तेरह हज़ार आठ सौ रुपये यहाँ पे बने थे मैंने, पैंतीस सौ रुपये फूड के, दस हज़ार रुपये रूम रेंट के और तीन सौ रुपये इलेक्ट्रिसिटी के। उसके बाद एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे फिर से आपने टू सेलेक्ट करना है। टू सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपने जो है रूम रेंट के लिख देने हैं दस हज़ार रुपये, फिर से टू सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपने फूड एक्सपेंस के लिख देने हैं, जितने भी आपने उससे लेने हैं फूड एक्सपेंस के, खाने के। तो पैंतीस सौ रुपये मैं लिख देता हूँ, फिर से यहाँ पे टू सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिसिटी लिख देता हूँ। और इलेक्ट्रिसिटी के आगे जो है तीन सौ रुपये ऑटोमेटिकली यहाँ पे लिख के आ चुके हैं। उसके बाद सिंपली आपने एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद नरेशन में आप डालना चाहो तो डाल सकते हो कि किस सर्विस के आपने कितने पैसे चार्ज किए हैं, या फिर अगर आप डालना चाहो कि किस महीने का कितना खर्चा आपने किसके नाम डाला है तो वो भी यहाँ पे आप डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Vijay total expense for the month of April 2024। तो इस तरह से अगर आप नरेशन लिखना चाहो तो लिख सकते हो। उसके बाद आपने क्या करना है, एंटर प्रेस करके इस एंट्री को यहाँ से सेव कर देना है। तो जैसे ही आप सेव करोगे उसके बाद आपने फिर से डेट सेलेक्ट कर लेनी है, एक चार से तीस चार। यहाँ पे आपको एंट्री देखने को मिल जाएगी और क्लोजिंग बैलेंस के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा तेरह हज़ार आठ सौ रुपये है डेबिट साइड में हमारे आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये तेरह हज़ार आठ सौ रुपये हमने विजय से लेने हैं। अब बात कर लेते हैं जैसे ही ये पर्सन जो है हमें पेमेंट करेगा तो उसकी हम एंट्री कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे क्या करना है, अल्ट ए प्रेस करना है। जैसे ही आप अल्ट ए प्रेस करोगे तो आप वाउचर एंट्री के अंदर आ जाओगे। यहाँ पे आपने क्या करना है, रिसिप्ट वाउचर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कैश में अगर बंदे ने पैसे दिए हैं तो कैश सेलेक्ट करना है। बैंक में अगर पैसे आपके डालने हैं तो यहाँ पे आपने बैंक सेलेक्ट करना है। तो मैं बैंक यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद पर्सन का नाम सेलेक्ट करता हूँ और जितनी भी अमाउंट उसने दी है अमाउंट के अंदर वो आपने अमाउंट डाल देनी है। जैसे तेरह हज़ार आठ सौ रुपये उसने पूरे दे दिए हैं तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, तेरह आठ सौ लिखता हूँ और एंटर प्रेस करके इसको एंट्री को सेव कर देता हूँ। उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा इस पर्सन से हमें जो है कोई और पैसा अभी नहीं लेना है, इस महीने का हिसाब इसका पूरा हो चुका है। उसके बाद आपने क्या करना है, जो भी खर्चा हमने डाला था उस पर आके आपने अल्ट टू प्रेस करना है। अल्ट टू प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपने उस उससे अगले महीने का जो भी खर्चा हुआ है उस हिसाब से यहाँ पे सेटिंग कर लेनी है। फॉर एग्जांपल जो ये खर्चा मैं डालने वाला हूँ ये हमारा मई का होने वाला है, तो यहाँ पे मई के हिसाब से जो भी कम ज़्यादा हुआ है वो आपने यहाँ पे कम ज़्यादा कर देना है। और ऊपर की साइड जो है जहाँ पे वीज़ा लिखा हुआ है टोटल के अंदर भी आपने उसी हिसाब से चेंज कर देना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो है अब की बार खर्चा जो टोटल हुआ है वो तेरह हज़ार चार सौ का हुआ है, तो मैं ऊपर की साइड तेरह हज़ार चार सौ रुपये लिख देता हूँ, जिसमें से जो है फूड का तीन हज़ार रुपये और चार सौ रुपये इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा हुआ था हमारा और दस हज़ार रुपये रूम रेंट का हुआ था। उसके बाद नरेशन के अंदर आपने जो है मई मंथ सेलेक्ट कर लेना है और डेट भी आपने ऊपर से सेलेक्ट कर लेनी है, जो कि मैंने अभी यहाँ पे सेलेक्ट नहीं करी है। तो यहाँ पे नीचे की साइड आपको देखने को मिल जाएगा तेरह हज़ार चार सौ रुपये हमने मई मंथ के से लेने हैं। तो जब ये पेमेंट करेगा फिर से आपने क्या करना है, अल्ट ए प्रेस करना है। अल्ट ए प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपने फिर से रिसिप्ट वाउचर को सिलेक्ट करना है।
यहाँ पे आपने कैश दिए हैं तो कैश सेलेक्ट करना है, बैंक से दिए हैं तो बैंक सेलेक्ट करना है। उसके बाद पर्सन का नाम सेलेक्ट करना है, जितनी अमाउंट उसने दी है वो यहाँ पे आपने एंटर कर देनी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे तेरह चार सौ हमने इससे लेने थे, बट इसने जो पेमेंट करी है वो तेरह हज़ार रुपये की करी है। तो यहाँ पे मैं तेरह हज़ार डाल के एंटर एंटर प्रेस करके इसको सेव करता हूँ। तो क्लोजिंग बैलेंस के अंदर मुझे चार सौ रुपये डेबिट साइड दिखाएगा कि चार सौ रुपये अभी भी उस बंदे के पास हमारे पेंडिंग है। इसी तरह से आपने जो है उस एंट्री पे आना है जो खर्चा हमने डाला है। उसके बाद अल्ट टू प्रेस करना है, उसके बाद डेट सेलेक्ट करनी है। डेट सेलेक्ट करने के बाद आपने जो भी आपका उस महीने खर्चा हुआ है वो आपने उसी हिसाब से डाल देना है। जैसे अभी यहाँ पे हम जो है वो जून का खर्चा डालने वाले हैं, दस हज़ार रुपये हमारा रूम रेंट हो गया। उसके बाद जो है यहाँ पे हमारा फूड का एक्सपेंस जो है वो दो हज़ार रुपये हो गया और पाँच सौ रुपये जो है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस हो गया। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, नरेशन के अंदर भी जो है जून सेलेक्ट करना है और यहाँ पे ऊपर की साइड जो डेट है हमारी मई सेलेक्ट हो रखी थी, तो यहाँ पे मैं तीस छः सेलेक्ट कर लेता हूँ अब की बार। डेट सेलेक्ट करने के बाद मैं क्या करता हूँ, एंटर एंटर प्रेस करके इस एंट्री को यहाँ से सेव कर देता हूँ। नीचे की साइड आपको देखने को मिल रहा है तेरह हज़ार चार सौ रुपये हमारे पास क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है, जिसमें कि तेरह हज़ार रुपये का हमने ये खर्चा उसके नाम डाला था और चार सौ रुपये जो है हमने उससे पिछले लेने थे, जो कि यहाँ पे ऊपर की साइड एंट्री में आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे अल्ट ए आपने प्रेस करना है और जितने भी पैसे उसने अब की बार दिए हैं वो यहाँ पे आपने रिसिप्ट वाउचर के अंदर सेलेक्ट कर लेने हैं। ऊपर की साइड मैं बैंक सेलेक्ट करता हूँ और नीचे की साइड बंदे का नाम सेलेक्ट करता हूँ। अब यहाँ पे तेरह हज़ार चार सौ रुपये से हमने लेने हैं, बट ये क्या करता है अब की बार सिर्फ चौंतीस सौ रुपये ही हमें पे करता है। तो यहाँ पे मैं चौंतीस सौ इसके रिसिप्ट करता हूँ, तो नीचे की साइड आपको देखने को मिल रहा है दस हज़ार रुपये इसके अभी भी पेंडिंग है, जो कि इसने हमें पे करने हैं। बट ये क्या करता है, हॉस्टल छोड़ के चला जाता है। अब हम क्या करेंगे, जो उसकी सिक्योरिटी है उससे इसको कवर करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, डी ए एल प्रेस करता हूँ, सिक्योरिटी को सिलेक्ट करता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ। सिक्योरिटी के अंदर हमें दस हज़ार रुपये क्रेडिट साइड देखने को मिल रहे हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, जो ये सिक्योरिटी उसने पर्सन ने जमा कराई थी, इससे हम अपना रूम रेंट का एक्सपेंस कवर करने वाले हैं। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, खाता इसका फिर से खोल लेता हूँ। यहाँ पे मैं अल्ट ए प्रेस करता हूँ और एक जर्नल वाउचर की एंट्री हम यहाँ पे पास कर लेते हैं। तो जर्नल वाउचर आपने सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपने क्या करना है, सिक्योरिटी को डेबिट करना है। उसके बाद अमाउंट डालनी है, जैसे दस हज़ार रुपये। उसके बाद टू को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे पर्सन का नाम सेलेक्ट कर लेना है। और ये सिक्योरिटी जो है हमारी कवर हो चुकी है, इसका खाता इस तरह से आपने नील कर देना है। एक खर्चा हमारा यहाँ पे रहता है मेंटेनेंस का, तो मेंटेनेंस चार्जेस इसमें मैंने आपको डालना नहीं बताया, तो आपने उसका भी एक लेज़र क्रिएट कर लेना है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर उसको डालना है। और जहाँ पे आपने फूड एक्सपेंस और इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस डाला था, वहीं पे आपने जो है मेंटेनेंस चार्जेस के नाम से एक्सपेंस डाल देना है। तो इस तरह से आप जो है हॉस्टल की अकाउंटिंग कर सकते हो। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।